ऐसे ही का तमाम ये तंबो दीवार है, कैसा ही रंगो रूप है, पैसा ही माल है।
नमस्कार, मैं हूँ शुभम शंखधर, आप देख रहे हैं Money9। स्वागत है आपका मनी सेंट्रल में। हफ्ते की शुरुआत नए मनी सेंट्रल के साथ। मनी सेंट्रल में आज खूब सारी खबरें, वजह आप जानते हैं, शनिवार, इतवार, उसके बाद सोमवार, तीन दिन की खबरें होती हैं और इनमें से प्रमुख खबरों को हम चुनते हैं अपने इस शो के लिए। कौन सी खबरें हैं ये बताएँगे, लेकिन उससे पहले अंशुमान जी का स्वागत करते हैं खबरों के विश्लेषण के लिए। Money9 के एडिटर अंशुमान तिवारी जी मेरे साथ स्टूडियो में हैं। ये ज़रूरी बात है क्योंकि पिछले काफ़ी दिन से या तो मैं बाहर या अंशुमान जी बाहर, लेकिन आज हम दोनों स्टूडियो से ये शो आपके लिए कर रहे हैं। अब बढ़ते हैं ऑन the show की तरफ और आपको बताते हैं आज कौन सी खबरों पर चर्चा होगी। शुरुआत करेंगे Bima Sugam की खबर के साथ। Bima Sugam एक नया प्लेटफॉर्म लॉन्च होने वाला है। ये लॉन्च होगा तो बीमा की दुनिया में क्या बदलेगा ये समझेंगे। चीनी के बाजार में महँगाई की चर्चा क्यों हो रही है? अब क्या चीनी भी महँगी होगी? पहले से महँगाई कम कमोडिटीज में नहीं है, लेकिन अब चीनी इसमें नया नाम शामिल हो रहा है। Crypto खरीदने लगे छोटे निवेशक। देखिए क्या हो रहा है, crypto पर इतनी खींचातानी माथा पच्ची के बाद फिर से ये आंकड़े आए हैं कि crypto में छोटे निवेशक फिर से पैसा लगा रहे हैं। कौन लगा रहा है, कहां लगा रहा है, कितना लगा रहा है, ये सब कुछ आपको बताएँगे और ये ट्रेंड कितना खतरनाक है ये अंशुमान जी से समझेंगे। दिन की बड़ी खबर, महँगे होने वाले हैं हवाई किराए। आप कहेंगे इसमें बड़ा क्या है? बड़ा इसलिए है क्योंकि ये तेजी किसी खास वजह से आ रही है और ये तेजी लंबी टिकने वाली है। जितने ऊंचे आसमान में हवाई जहाज उड़ते हैं उतने ही ऊंचे किराए उड़ने वाले हैं। क्या वजह है, कितने महँगे हो सकते हैं किराए, ये सब कुछ जानेंगे। Paytm दिन की दूसरी बड़ी खबर होगी। एक नया आदेश आया आरबीआई का, क्या कहता है ये आदेश ये समझेंगे। और चीन ने सस्ता नहीं किया कर्ज। देखिए चीन की गुत्थी अब थोड़ी कड़ी होती जा रही है, थोड़ी अजीब सी होती जा रही है। कारण, चीन अगर दिक्कत में है तो कर्ज सस्ता करना नहीं रुकना चाहिए था। अब चीन के बैंक ने कर्ज सस्ता करना रोक दिया, कम से कम पॉज तो लगा ही दिया। अब इससे क्या होगा? अब सीधी सी बात है, लिक्विडिटी का इनफ्लो टूटेगा, तो फिर अब उभरेगा कैसे चीन? तो चीन अब एक अजीब सी दुविधा में फंस गया है। चीन की इस दुविधा को आज हम समझेंगे अंशुमान जी से कि आखिर अब होगा क्या, चीन संकेत देना क्या चाह रहा है ब्याज दरें सस्ती ना कर कर या पॉज देकर। शुरुआत Bima Sugam की खबर के साथ। insurance रेगुलेटर इरडा ने इलेक्ट्रॉनिक मार्केट प्लेस Bima Sugam को लॉन्च करने की प्रक्रिया तेज कर दी है। इस मंच पर जीवन, स्वास्थ्य और मोटर बीमा से जुड़ी सभी तरीके की सुविधाएँ आपको एक साथ मिलेंगी। इरडा ने अब ऐलान किया है कि Bima Sugam प्लेटफॉर्म की सेवाओं का लाभ लेने के लिए ग्राहकों को कोई फीस भी नहीं चुकानी होगी, यानी कि सुविधाएँ भी और वो भी निःशुल्क। सर, बीमा की दुनिया में क्या बदलेगा? ठीक है, ग्राहकों की साइड से तो हमने समझ लिया, लेकिन Bima Sugam के आने से इंडस्ट्री के लिए क्या बदलेगा?
कि हमेशा ऐसा होता है, शुभम, हम देखते हैं कि जो काम निजी क्षेत्र पहले कर चुका होता है वही काम उसके बाद रेगुलेटर्स करते हैं। और यही बात सरकार और कामकाज के तौर तरीके से। Bima Sugam क्या है? Bima Sugam एक किस्म का एग्रीगेटर प्लेटफॉर्म बनेगा सरकार की तरफ से, जैसे प्लेटफॉर्म आपको बाजार में और भी दिख रहे होंगे यही सब करने वाले। बहुत समय बाद आईआरडीए को समझ में आया कि सरकार को अपनी तरफ से एक नॉन प्रॉफिट कंपनी बनाकर या एक ऑर्गेनाइजेशन बनाकर Bima Sugam नाम का प्लेटफॉर्म बनाना चाहिए। इस प्लेटफॉर्म के ऊपर पॉलिसी की सेल्स होगी, इस पर सेटलमेंट्स लिए जाएंगे, इस पर समस्याओं का समाधान किया जाएगा, सवाल जवाब दिए जाएंगे और इस पर लाइफ, हेल्थ, जनरल insurance सारे प्रोडक्ट एक साथ उपलब्ध होंगे। ये काम हम पहले होना चाहिए था बीमा बीमा लॉन्च होने के साथ, बीमा कंपनियों के साथ, लेकिन देर आए दुरुस्त आए आप कह सकते हैं। ये कंपनी आप जो बनेगी, इस कंपनी ये अपने आप में कंपनी होगी Bima Sugam में, इसमें इसका एक अपना ढांचा होगा और इसमें कंपनियों को, इसमें उपभोक्ताओं के लिए, ग्राहकों के लिए दो सुविधाएं होंगी। एक तो उनके सारे सारी कंप्लायंट कंप्लेंट्स का रिड्रेसल हो सकेगा, शायद ऐसा कहा जा रहा है Bima Sugam के जरिए एक ही पोर्टल के ऊपर। दूसरा, कंपनियों उन्हें उत्पाद शायद थोड़े सस्ते मिल सकेंगे क्योंकि कंपनियां एक ही जगह से अपने उत्पाद बेच सकेंगी। हालांकि इसके बाद इसके पैरेलल भी कंपनियों के उत्पाद बेचने का जो मौजूदा प्रक्रिया है जिसके तहत वो बेच रहे हैं, चाहे वो एग्रीगेटर्स के जरिए या एजेंट्स के जरिए या बैंक एश्योरेंस के जरिए, उसके जरिए वो बेचते रहेंगे। लेकिन ये एक नई पहल है जिसके तहत एक जगह आपको insurance का की सारी दुनिया इस एक पोर्टल में, इस Bima Sugam प्लेटफॉर्म पर मिल जाएगी। इसका इंतज़ार रहेगा, इसके आने के बाद हम इसे करीब से देखेंगे और आपको बताएंगे। आईआरडीए ने इस मामले में एक इस मार्केट प्लेस के बारे में गाइडलाइंस बनाना शुरू कर दिया है।
देखिए, ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है, सुगम प्लेटफॉर्म, जैसा अंशुमान जी ने बताया कि जहां पर आप बहुत सारे बीमा और बहुत सारे बीमा के बारे में या बीमा के प्रोडक्ट को देख सकते हैं, समझ सकते हैं, खरीद सकते हैं, सेटलमेंट करा सकते हैं। आपने कभी किसी एक ऐसे प्लेटफॉर्म के बारे में सोचा है जहां बीमा के अलावा म्यूचुअल फंड, गोल्ड सब कुछ एक साथ मिल जाए? सर, ऐसा भी कोई प्लेटफॉर्म है क्या?
हाँ, ऐसा प्लेटफॉर्म Money9 है।
बिल्कुल, ऐसा प्लेटफॉर्म Money9 है। अभी 14 तारीख को जो समिट हुआ वहाँ हमारे तमाम अलायंस पार्टनर आए और हम अलायंस पार्टनर के साथ अब Money9 पर आप ये मनी सेंट्रल तो देख ही रहे हैं, लेकिन अगर आपने ऐप अब तक डाउनलोड नहीं किया तो जरा डाउनलोड कीजिए और देखिए उसका चेहरा बदल गया है। अब आप Money9 के प्लेटफॉर्म पर ना केवल ये अच्छी सूचनाएं देख पाएंगे, सुन पाएंगे, पढ़ पाएंगे, बल्कि बीमा, mutual fund, gold, small case, ये तमाम प्रोडक्ट खरीद भी पाएंगे विद अंडरस्टैंडिंग। और जगहों पर जाएंगे और हमारे पास यहाँ आएंगे तो क्या अंतर होगा? वहाँ जाकर तो आप प्रोडक्ट खरीदेंगे, यहाँ प्रोडक्ट की समझ लेंगे, अपनी समझ को समृद्ध करेंगे और उसके बाद अपने लिए सही प्रोडक्ट चुनकर खरीद पाएंगे और अगर उसमें कोई दुविधा है तो एक्सपर्ट से भी पूछ पाएंगे। तो आज ही Money9 का ऐप डाउनलोड कीजिए और फटाफट ये जो इसका नया चेहरा बदला है इसको देखिए।
जानना है तो देखिए, समझना है तो सुनिए, सीखना है तो पूछिए।
और कमाना है तो खरीदिए। जानकारी, सलाह और निवेश सब एक ही सुपर ऐप पर। पैसे का सवाल है तो जवाब है Money9. आजादी पैसे की। अभी डाउनलोड करें।
आगे बढ़ते हैं चीनी की खबर के साथ। जैसा कि अनुमान था, इस साल चीनी का उत्पादन पिछले साल के मुकाबले पिछड़ गया। चीनी मिलों के संगठन इस्मा के मुताबिक 15 फरवरी तक देश भर में 223 लाख टन चीनी उत्पादन दर्ज किया गया, जबकि पिछले साल दो सौ उनतीस लाख टन चीनी का उत्पादन हुआ था। इस साल सरकार ने इथेनॉल उत्पादन को लेकर सख्ती भी की है, इसके बावजूद चीनी का उत्पादन कम हुआ। सर, ये कम कमी क्या इशारा कर रही है?
महाराष्ट्र, कर्नाटक, गुजरात, तमिलनाडु, ये चार ऐसे स्टेट्स हैं जहां से चीनी के उत्पादन में कमी आने की संभावना है। और देखिए इनमें भी महाराष्ट्र और और तमिलनाडु, महाराष्ट्र सबसे महत्वपूर्ण स्टेट है जहां से चीनी के उत्पादन का बड़ा हिस्सा आता है। इसके अलावा दक्षिण भारत के राज्य जहां गन्ने की उपज होती है और चीनी का चीनी की का उत्पादन आता है, वहाँ से इस बार उत्पादन में कमी आने की संभावना है। इससे पहले वाला जो आकलन आया था इस्मा का, जो इंडियन शुगर मिल्स एसोसिएशन है, जो ये बताती है कि भारत में कितनी चीनी का उत्पादन होगा, उसने करीब 10 परसेंट की कमी का आकलन दिया था, जो दूसरा एस्टीमेट आया था। अब इसके बाद आ, आगे बढ़ते हुए रिजर्व बैंक और सरकार के लिए सबसे बड़ी चुनौती है कि चीनी की कीमतें जो पहले से ही ऊंची हैं, अब आपूर्ति में कमी होने की संभावना है। आपको पता है कि सरकार चीनी के निर्यात पर सख्ती कर चुकी है, रोक लगा चुकी है। तो अब इस फसल चक्र के पूरा होने के बाद बाजार में चीनी की मांग और आपूर्ति डामाडोल ही रहेगी और चीनी की महंगाई अब शायद अगले क्रशिंग सीजन तक हमें परेशान करती रहेगी।
अगली खबर अच्छी नहीं है, मुझे तो अच्छी नहीं लगी। छोटे निवेशकों ने एक बार फिर से crypto में निवेश करना शुरू कर दिया है। दिसंबर में crypto लेन देन का वॉल्यूम सालाना आधार पर 242 फीसद बढ़ गया है। अमेरिका के सबसे बड़े crypto exchange Coinbase Global Inc पर चौथी तिमाही में उपभोक्ता लेन लेन देन राजस्व में सालाना आधार पर 60 फीसद की बढ़ोतरी दर्ज की गई है। इस साल जनवरी में सीधे बिटकॉइन में निवेश के लिए शुरू हुए यूएस एक्सचेंज ट्रेडेड फंड की वजह से crypto में निवेशकों का इतना उत्साह देखने को मिल रहा है। सर, क्या बता रहा है ये रुख?
आ, crypto को लेकर अभी भी दुनिया के के बैंकर्स, निवेशक और रेगुलेटर्स के बीच में जबरदस्त भ्रम और असमंजस की स्थिति है। इस बीच crypto को एक एसेट मानते हुए एक्सचेंज ट्रेडेड फंड लॉन्च कर दिया और इससे crypto में वापस सेंटीमेंट बनना शुरू हुआ, खरीदारी शुरू हुई। ये अंतर्राष्ट्रीय स्तर से सूचना आई कि 60 परसेंट के आस आ, आ, की बढ़ोतरी ईयर ऑन ईयर crypto में निवेश के तौर पर हुई और छोटे निवेशक वापस लौट रहे हैं। पूरी दुनिया में, केवल भारत ही नहीं, पूरी दुनिया में crypto निवेशकों ने पिछले दो तीन साल के दौरान खास खासा नुकसान उठाया है। रेगुलेटरी इश्यूज अभी भी बने हुए हैं, मनी लॉन्ड्रिंग के मामले बने हुए हैं, एक्सचेंज बंद हुए हैं। पिछले साल crypto कंपनियां डिफॉल्ट हुई हैं, बैंकरप्ट हुई हैं, ये भी आपको पता है। आप Money9 के नियमित दर्शक हैं तो आपको हम बराबर जानकारी देते रहें। भारत में अभी भी कानूनी तौर पर स्थितियां स्पष्ट नहीं। भारत में कितने crypto एक्सचेंज थे कोविड के दौरान, वो सब बंद हो गए, सबके ऊपर सख्ती की जा रही है। लेकिन ये जो वापसी हो रही है फिर स्पेकुलेटिव वापसी है, फिर सट्टेबाजी की वापसी है। हालांकि दुनिया के बाजार, शेयर बाजार, बाकी निवेशक निवेश के जो रेगुलेटेड एरिया हैं वो बेहतर परफॉर्मेंस कर रहे हैं तमाम उठापटक के बीच में भी। तो ये जो वापसी आ रही है खतरनाक है, नियामकों की तरफ से अभी इस पर ध्यान नहीं दिया गया है, लेकिन अगर आप भी इस इससे इन्फ्लुएंस हो रहे हैं तो थोड़ा संभल कर आगे बढ़ें। Crypto में भी काफ़ी बड़ा जोखिम मौजूद है।
देश की आबादी में बुजुर्गों की बढ़ती हिस्सेदारी को देखते हुए नीति आयोग ने बुजुर्गों की बेहतर देखभाल के लिए टैक्स व्यवस्था और कानून में सुधार का प्रस्ताव दिया है। इसके अलावा हाउसिंग सेक्टर में सुधार के साथ एक मजबूत पेंशन और insurance व्यवस्था बनाने का भी सुझाव दिया है। इसका उद्देश्य भारत की वृद्ध आबादी की जरूरतों को पूरा करने के लिए एक सिस्टम तैयार करने का है, एक बेसिक सपोर्ट सिस्टम सुनिश्चित करने की बात है। ये अच्छी बात है, कम से कम देर सवेर ही सही सरकार ने बुजुर्गों के बारे में कुछ सोचा। आपको वो रामुलम्मा नाम था, क्या नाम था उनका जिन पे आपने हमने बात की थी, एक इकोनॉमिकम है, आप देखिए उसका जो लिंक है उसमें इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है।
इकोनॉमिकम की
एक किरदार का जिक्र करते हुए अंशुमान जी ने पूरे वृद्ध होती आबादी के बारे में भारत में लिखा था, कितनी वृद्ध आबादी है, कितना कमाती है, क्या उनकी ज़रूरत है। और देखिए इतने दिन बाद सही, लेकिन सरकार ने वृद्ध आबादी पे कम से कम कुछ चिंता तो जाहिर की। सर ये पेपर आपने देखा होगा, नीति आयोग की सबसे बड़ी चिंता क्या है?
दो साल बाद, करीब दो साल पहले हमने इकोनॉमिकम में विस्तार से चर्चा की थी कि भारत की अब सबसे बड़ी चुनौती एल्डरली पॉपुलेशन है, और उसमें हमने वो सारे मुद्दे बताए थे आपको जो भारत की बुजुर्ग आबादी के लिए जरूरत है, उनकी आर्थिक सुरक्षा, उनकी सामाजिक सुरक्षा, उन्हें मिलने वाली सुविधाओं में एल्डरली कंटेंट होना या एल्डरली सुविधाएं होना, ये सारी चीज़ें हमने बताई थी, क्योंकि भारत अभी अपनी बुजुर्ग आबादी को लेकर तैयार नहीं, भारत की नीतियां तैयार नहीं है, भारत में कोई यूनिवर्सल पेंशन नहीं है, उसको आप देख सकते हैं। और वो सारी चिंताएं अब नीति आयोग के इस पेपर में या प्रस्ताव में आई हैं। अभी भारत की के सामाजिक सुधार स्कीमों के मूल में, उनके केंद्र में पेंशन्स नहीं है, एल्डरली आबादी नहीं है, लेकिन नीति आयोग ने पहली बार इस पहल के जरिए चार पांच महत्वपूर्ण बातें इसमें कही हैं। पहली बात तो ये, जो सबसे ज़रूरी बात कही गई है इसमें, कि भारत में बुजुर्गों के इस्तेमाल करने वाली चीज़ों का बाजार ही नहीं है। है जो बात हमने उस बार भी कही थी कि भारत में अभी एल्डरली इक्विपमेंट्स का, उनकी सुविधाओं का, उनके लिए घरों में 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 उस तरीके की सुविधाओं का, शॉपिंग मॉल्स में, ट्रेन में, ट्रैवल में उस तरीके की सुविधाओं का अभाव है। जैसे आप ट्रेन देख लीजिए, बुजुर्ग लोगों के लिए ट्रेन में ट्रैवल करना बेहद मुश्किल काम है अगर वो लंबे दूरी की यात्राओं पर बर्थ पर जाते हैं। तो नीति आयोग ने कहा है कि पहले तो इस बाजार को और इन व्यवस्थाओं को तैयार किया जाए। दूसरा ये कि बुजुर्गों के लिए जो जो दवाएं, उपकरण हैं, उन पर टैक्स में में कटौती की जाए, उनको जीएसटी की रियायत के दायरे में लाया जाए ताकि उनके लिए सस्ती और सुविधाजनक चीज़ें आ सकें। और इसके अलावा आ, कुछ ऐसी रियायतें भी शामिल की जाएं जिन रियायतों के जरिए बुजुर्गों की ज़िंदगी को आने वाले समय में आसान बनाया जा सके। नीति आयोग ने माना है कि एल्डरली पॉपुलेशन की ग्रोथ करीब तीन परसेंट के आधार पर हो रही है। हालांकि माना जा रहा है कि संख्या इससे काफ़ी बड़ी है और ये माना जा रहा है कि दो हज़ार पचास तक भारत में जो बुजुर्ग लोग हैं उनकी आबादी करीब तीन सौ उन्नीस मिलियन के आसपास हो जाएगी। पर इस दस्तावेज में अभी यूनिवर्सल पेंशन का जिक्र नहीं है इस दस्तावेज में, आर्थिक सुरक्षा का जिक्र नहीं है।
नहीं।
हम आपको बता चुके हैं कि भारत में गरीबी और एज का या गरीबी और बुढ़ापे का बड़ा करीबी रिश्ता है और भारत में अधिकांश लोग जो आपको भीख मांगते दिखते हैं, ये नीति आयोग के भी और तमाम अलग-अलग सर्वे भी रहे, अधिकांश लोग जो सड़क पर भीख मांगते दिखते हैं वो सब बुजुर्ग हैं, क्योंकि उनके पास कोई आय नहीं और भारत की 60 से 70 फीसदी बुजुर्ग आबादी के पास कोई भी आर्थिक सुरक्षा नहीं है। लेकिन अब ये चर्चा बात शुरू हुई है तो उम्मीद है कि इस पर, इस पर आगे चर्चा होगी, संवाद होगा और हमें यूनिवर्सल पेंशन जैसी कोई पहल आने वाले समय में दिखाई देगी।
भारत और यूके के बीच मुक्त व्यापार समझौता लोकसभा चुनाव से पहला होने की उम्मीद घट गई है, कम हो गई है। यूके चाहता है कि भारत उसकी कंपनियों के लिए और बाजार खोले, लेकिन अभी तक भारत ने इसको लेकर फैसला नहीं किया है। ऐसे में समझौता लगातार अटक रहा है। पहले ये समझौता 2022 की दिवाली तक होना था, लेकिन उसके बाद से लगातार नई पे नई तारीख मिलती गई और अब ये स्थिति है कि भारत में चुनाव करीब आ गए और ये समझौता नहीं हो पाया। सर, कितना क्या चाहता क्या है यूके?
हम लगातार यूके और भारत के fta पर आपसे बात कर रहे हैं और अलग-अलग कार्यक्रम में मैंने बताया था पांच छह बड़ी चीज़ें जो अभी तक ठीक नहीं हो पाई। इसमें एक महत्वपूर्ण था ऑटो ऑटोमोबाइल इंपोर्ट्स को लेकर यूके का मानना था कि भारत को और ज़्यादा रियायतें देनी चाहिए इंपोर्ट ड्यूटी में, भारत सरकार ने मना किया उसको लेकर। इसके अलावा एग्रीकल्चर से जुड़े हुए प्रोसेस्ड फूड से के, के फ्री ट्रेड को लेकर मुद्दे हैं। भारत से लोगों के जाने यानी भारत से प्रोफेशनल्स के को वहाँ पर नौकरी मिलने के मामले पर बने हुए मुद्दे हैं जिनका कोई समाधान नहीं निकल पाया। पिछले साल जब भारत में जी ट्वेंटी का समिट हुआ था उस दौरान भारत सरकार की तरफ से काफ़ी उत्साहपूर्ण बयान आए थे कि नहीं अब तो बस इस डील को हुआ ही समझिए, अगले महीने अगले महीने इस पर दस्तखत होने वाले हैं और तब से होते होते काफ़ी पानी गुजर गया। और अब इस साल यूके की तरफ से जो बयान दिया गया हाल में, ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। यूके के ने संकेत दिया कि भारत की सरकार अपना बाजार पर्याप्त रूप से खोलने को तैयार नहीं है, उसे और ज़्यादा उदारीकरण करने की ज़रूरत है, तभी ये fta हो पाएगा। इधर भारत सरकार के सूत्रों से का मानना है कि प्रधानमंत्री कार्यालय की तरफ से, कॉमर्स मिनिस्ट्री की तरफ से पिछले दिनों में यूके के साथ fta की के कामकाज पर प्रगति की समीक्षा की गई है। तस्वीर अभी पूरी तरह स्पष्ट नहीं है क्योंकि दोनों ही देश भारत और यूके दोनों जगह इस साल चुनाव होने हैं। भारत में भी चुनाव होंगे मई में और यूके में भी चुनाव होने वाले हैं। ऐसी स्थिति में दोनों ही देश टैरिफ रिजीम को बनाने को लेकर, सीमा शुल्क की दरों को निर्धारित करने को लेकर फिलहाल इंतजार करने की करेंगे। इसलिए इसलिए तात्कालिक तौर पर समझौता होने की गुंजाइश अब कम दिखाई देती है।
एडटेक कंपनी बायजूस के लिए ये हफ्ता इम्तिहान भरा रहने वाला है। इस हफ्ते शुक्रवार को कंपनी के निवेशकों की बैठक होने जा रही है और बैठक में निवेशक कंपनी के बोर्ड को भंग करने के लिए वोट कर सकते हैं। बायजूस के बोर्ड का प्रतिनिधित्व फिलहाल बायजूस रविंद्रन कर रहे हैं और उनके अलावा बोर्ड में उनकी पत्नी और भाई भी शामिल हैं। बोर्ड को भंग करने के पक्ष में निवेशकों के 50% से ज़्यादा वोट चाहिए और ऐसी पूरी उम्मीद है कि ये 50% से ज़्यादा वोट पड़ जाएंगे और कंपनी से बाहर का रास्ता दिखाया जाएगा। बायजूस रविंद्रन 26% के आसपास की हिस्सेदारी रखते हैं। सर, इस बीच बायजूस एक राइट इशू भी लेकर आई है, उसकी क्या स्थिति है?
बायजूस गहरी मुश्किल में आपको लगातार बता रहे हैं, वैल्यूएशन करने के कारण, फंड्स ना होने के कारण, तमाम जांच पड़तालों के बीच में इस इस बीच फंड जुटाने की एक और डेस्परेट और बेसब्र कोशिश की गई बायजूस की तरफ से, जिसमें 300 200 मिलियन डॉलर का एक राइट इशू लाया गया। बायजूस की तरफ से ऐसे संकेत दिए गए कि 300 मिलियन के आसपास जो इन एग्जिस्टिंग इन्वेस्टर्स हैं, बाकी बायजूस के समूह परिवार के अलावा जो बाकी इन्वेस्टर्स हैं उनकी तरफ से ऐसा माना जा रहा है कि 300 मिलियन डॉलर के आसपास के कमिटमेंट आ गए हैं। जनवरी में, में इसी पिछले महीने आप बायजूस ने 200 मिलियन डॉलर का यह राइट इशू फ्लोट किया था, जिसके ऊपर करीब करीब दो सौ, दो सौ से दो, दो सौ बीस से दो सौ पचास परसेंट मिलियन डॉलर के आसपास के, के कमिटमेंट बायजूस के पास पहुंच गए हैं। लेकिन यहां से दूसरी बात जो शुभम ने आपको बताई कि अगर निवेशक के कमिटमेंट डालने को तैयार हैं तो ऐसा नहीं लगता कि उनका बायजू रविंद्रन और, और उनके परिवार के पर अब भरोसा बचा हुआ है। तो आने वाले समय में बायजूस की मीटिंग का की जो ईजीएम होने वाली है, जनरल मीटिंग होने वाली है, वो काफ़ी हंगामा खेज होने वाली है। अगर निवेशक पैसा डालने को तैयार होंगे तो क्या वो बायजूस के नेतृत्व में इस कंपनी को, बायजू रविंद्रन के नेतृत्व में बायजूस को चलाना चाहेंगे, ये देखना होगा। और बायजूस के की इस मीटिंग में काफ़ी काफ़ी खींचतान होने की संभावना है, इस पर हमारी निगाहें बनी रहेंगी।
आगे बढ़ते हैं दिन की सबसे बड़ी खबरों की तरफ। तो आज बड़ी खबरें दो धड़े से हैं। पहला तो Paytm और फिनटेक की दुनिया से और दूसरा एविएशन से जुड़ी तीन बड़ी खबरें हैं। तो एक एक करके पहले एविएशन की खबरों को लेते हैं। केंद्र सरकार ने एयरलाइंस को निर्देश दिया है कि वे यात्रियों के लिए एयरपोर्ट बैगेज की डिलीवरी जल्दी से सुनिश्चित करें। Bureau of civil aviation security के मुताबिक प्लेन लैंड होने के 10 मिनट के भीतर पहला बैग बेल्ट पर पहुंच जाना चाहिए और 30 मिनट के अंदर सारे बैग की डिलीवरी हो जानी चाहिए। आमतौर पर ऐसा हो नहीं पाता है। अगर आप यात्रा करते हो तो आप देखिए बैगेज बेल्ट पर बहुत लंबा समय लग जाता है। सर, ये आदेश ठीक है, ग्राहकों के नज़रिए से पहली नज़र में समझ आ रहा है, बहुत अच्छा आदेश है कि जल्दी बैग मिल जाएंगे। एयरलाइंस पर ये कैसे असर करेगा?
आ, भारत में एयरलाइंस के लिए जो लोग रेगुलर ट्रैवल करते हैं उनकी सबसे बड़ी झुंझलाहट या, या चिढ़ ये होती है कि उनका बैग समय पर नहीं आता। और डोमेस्टिक एयरलाइंस में तो स्थिति है कि आपको 45 मिनट 50-50 मिनट तक फ्लाइट लैंड होने के बाद इंतज़ार करना पड़ता है। तो अब जो ऑर्डर दिया गया उस ऑर्डर के हिसाब से ये कहा गया है कि 10 से 30 मिनट के अंदर बैगेज लैंड हो जाने, लैंड होने के बाद बैगेज लोगों को डिलीवर हो जाने चाहिए। इससे दो बड़े असर दिखाई देंगे, जो ब्यूरो ऑफ सिविल एविएशन इसको बैग्स कहते हैं। इसमें दो महत्वपूर्ण बातें हैं। एक तो एयरलाइंस को अपने ग्राउंड ऑपरेशंस पर ज़्यादा इन्वेस्ट करना पड़ेगा, ज़्यादा लोगों को वहाँ लगाना पड़ेगा और एयरक्राफ्ट जो बैगेज का हैंडलिंग मैनेजमेंट है वो ज़्यादा एफिशिएंट करना होगा। और जहाँ पर सबसे बड़ी समस्या है, क्योंकि ये सारा मैनुअल काम है, अनलोड करना एयरक्राफ्ट से, फिर उसको को ट्रॉली से, से कैरी करके बेल्ट तक लाना और बेल्ट पर उसे डालना। इस इससे एविएशन कंपनियों पर खर्च बढ़ने की संभावना है, उन्हें और ज़्यादा स्टाफ लगाना पड़ेगा इस समय सीमा को मॉनिटर करने के लिए। दूसरी बात यह कि इस, इसे मॉनिटर कैसे किया जाएगा, ये व्यवस्था भी बैक्स को निर्धारित करनी पड़ेगी, क्योंकि हम देखते हैं एविएशन सेक्टर में जो भी कमिटमेंट्स हैं कि फ़्लाइट ऑन टाइम है या फ़्लाइट समय से या बैगेज मिल रहे हैं, वो सारे कमिटमेंट पूरे नहीं होते ये हैं, तो इसे मॉनिटर कैसे किया जाएगा। लेकिन ये एक बड़ी सुविधा है जिसकी मांग भारत में लोग काफ़ी समय से कर रहे थे कि उनके बैगेज समय पर आएँ, और पहली बार भारत में 30 मिनट की डेडलाइन तय की गई है। तो इसलिए अगर आप नियमित यात्रा करते हैं और आपका बैगेज 30 मिनट से डिले होता है तो आप एयरलाइन से जाकर ये सवाल पूछ सकते हैं कि आपका बैगेज कहाँ है, 30 मिनट तक आपको क्यों नहीं मिला।
बिल्कुल, तो दो बड़ी बातें जो अंशुमान जी ने कहा, ठीक है अगर ऐसा हो जाता है, कागज पे लिखा नियम अगर ज़मीन पर उतरता है तो निश्चित तौर पर आपके लिए तो ये आसानी होगी, लेकिन ये उतरा नहीं उतरा, एक तो इसको ट्रैक करना ज़रूरी है और दूसरा खर्चे बढ़ेंगे एविएशन कंपनियों के लिए। मुंबई एयरपोर्ट पर उड़ानों के लोड को कम करने के लिए एविएशन मंत्रालय ने एयरपोर्ट को उड़ान सेवाओं को कम करने का निर्देश दिया है। मंत्रालय के इस निर्देश की वजह से एयरपोर्ट को मार्च तक सैकड़ों उड़ानें रद्द करनी पड़ सकती हैं और इस वजह से यात्रियों के लिए किराए बढ़ने की आशंका जताई जा रही है। ये खबर उन लोगों के लिए सबसे ज़्यादा अहम है जो मुंबई के आस, दिल्ली मुंबई या मुंबई से किसी भी रूट पर ट्रैवल करते हैं। तो सर पहली तो स्थिति यही बताइए कि विकास हो रहा है, एयरपोर्ट बन रहे हैं नए नए, तो ज़्यादा उड़ानें उतरनी चाहिए थी, उड़ानें रोकने की नौबत क्यों आ गई?
शुभम, वो लोग जो भी मुंबई रेगुलर ट्रेवल करते हैं, जैसे हम लोग हैं, और हम लोग ये जो लोग बॉम्बे जाने वाले हैं उन्हें ये पता है कि मुंबई से समय पर उड़ान होना असंभव है। मतलब आप सौभाग्यशाली होंगे जब मुंबई से कोई भी उड़ान समय पर आ रही होगी या समय पर आपको मिल रही होगी। स्थिति यह है कि आंकड़े बता रहे हैं कि इंडिगो की आ, की दिल्ली से जाने वाली उड़ानें चौहत्तर परसेंट पचहत्तर परसेंट टाइम पर जाती हैं, बॉम्बे से आने वाली उड़ानें केवल चौवालीस परसेंट टाइम पर जाती हैं, साठ परसेंट उड़ानें डिले होती हैं। और यही स्थिति बाकी सारे एयरलाइंस की। ऐसा क्यों हो रहा है? इसकी वजह यह देख, एयरपोर्ट के विकास और सारी चीज़ों के बावजूद और मुंबई एयरपोर्ट के में नए नए निवेश और इनके बाद भी सच्चाई एविएशन की बिल्कुल दूसरी है जो हमें दिखाई दे रही है। ऐसा नहीं कि भारत में कोई बहुत बड़ी संख्या हो गई यात्रियों की, लेकिन मुंबई एयरपोर्ट का विकास और विस्तार होने के बाद भी मुंबई एयरपोर्ट की क्षमताएं बहुत सीमित हैं। जो छत्रपति शिवाजी महाराज इंटरनेशनल एयरपोर्ट है मुंबई का, वो दुनिया का सिंगल रनवे वाला बिजिएस्ट एयरपोर्ट है। पहले तो इतने बड़े एयरपोर्ट सिंगल रनवे वाले होते नहीं है, दुनिया का अकेला एयरपोर्ट है जहां एक सिंगल रनवे और बिजिएस्ट एयरपोर्ट है, है, है और इसलिए यहाँ पर उड़ानों का दबाव इतना ज़्यादा है कि समय निर्धारित कर पाना मुश्किल हो रहा है, पहली चीज़। दूसरी चीज़ है कि मुंबई कमर्शियल फ्लाइट्स के लिए इंटरनेशनल फ्लाइट्स का तो हब है, इसके अलावा कॉर्पोरेट फ्लाइट्स का भी हब है। और मुंबई में एक बड़ी संख्या कॉर्पोरेट जेट्स की और प्राइवेट जेट्स की है, वो भी उतरते हैं और उन्हें उनके लिए भी स्पेस और समय चाहिए और उनके कारण उड़ानें नियमित रूप से डिले होती हैं, कोई भी उड़ान मुंबई में समय पर नहीं आती। तो अब इसलिए जहां हम जो बात शुभम ने कही कि भारत में नए एयरपोर्ट बन रहे हैं, उड़ानों की संख्या बढ़, बढ़नी चाहिए, लोगों को सुविधाएं तेज मिलनी चाहिए, उसकी जगह मुंबई में बिल्कुल उल्टा काम होने जा रहा है। मुंबई में होने क्या जा रहा है, मुंबई में एक नई व्यवस्था लागू की जा रही है जिसे हाई इंटेंसिटी रनवे ऑपरेशंस कहा जाएगा, HIRA कहा जाएगा। इसके तहत मुंबई के एयरपोर्ट के ऊपर अलग अलग टाइम बकेट्स में अलग अलग टाइम जोन्स में सुबह आठ बजे से ग्यारह बजे तक, पाँच बजे से लेकर लेकर सत्रह से बीस तक और फिर उसके बाद रात के आ, के नौ बजे से लेकर सवा ग्यारह बजे तक के टाइम बकेट्स में उड़ानों की संख्या कम की जाएगी, कम उड़ानें लैंड की जाएंगी। ये माना जा रहा है कि हर टाइम बकेट में हर घंटे कम से कम दो मूवमेंट कम होंगे, यानी एक डिपार्चर घटेगा, एक अराइवल घटेगा, एक विमान का की उड़ान काटी जाएगी और एक विमान का का उतरना रोका जाएगा। इसका मतलब समझ रहे हैं आप, कम उड़ानें पहुंचेंगी मुंबई, उन्हें कम उतरने की की जगह का मौका मिलेगा और इसलिए मुंबई के किराए में बड़ी बढ़ोतरी हो सकती है, क्योंकि जहां अगर सौ उड़ानें जा रही थी, अगर वहाँ उसमें से दस उड़ानें कम होंगी तो उसमें कमी होगी। अब ये कब हो रहा है? जब भारत की दो एयरलाइंस मुश्किल में हैं, एक तो बंद हो गई जेट एयरवेज, दूसरी गोफर्स्ट बंद बंद हो गई और स्पाइस जेट की सीमित उड़ानें बची हुई हैं। तो मुंबई और दिल्ली भारत का सबसे बड़ा सर्किट है, सबसे बड़ा सबसे बड़ा एरिया, और मुंबई से पूरे देश के लिए उड़ानें जाती हैं, दिल्ली से पूरे देश के लिए उड़ान उड़ानें जाती हैं। तो इसका असर शुभम सबसे ज़्यादा किस पर पड़ेगा? इसका सब असर पड़ेगा मुंबई से छोटे शहरों को जाने वाली उड़ानों पर। आमतौर पर एयरलाइंसेज ये करेंगी कि मुंबई से लखनऊ जाने वाली उड़ान, मुंबई से रायपुर जाने वाली उड़ान, मुंबई से जयपुर जाने वाली उड़ानें, इन्हें वो रोकने की कोशिश करेंगे। देखना होगा कि जब ये प्रक्रिया इंप्लीमेंट होगी तो इसका असर किराए पर कितना अधिक पड़ता है।
कर्ज संकट में फंसी एयरलाइंस को गो फर्स्ट के कर्ज संकट में फंसी एयरलाइंस गो फर्स्ट के दोबारा उड़ान भरने की उम्मीद जगी है। क्यों जगी है? क्योंकि स्पाइस जेट के सीएमडी अजय सिंह ने बीजीबी एयरवेज के साथ मिलकर गो फर्स्ट के लिए बोली लगाई है। अगर ये बोली मंजूर होती है तो गो फर्स्ट के दोबारा उड़ान भरने की संभावना बन जाएगी। फिलहाल एयरलाइंस पिछले साल मई से बंद पड़ी हुई है। सर, उबर पाएगी गो फर्स्ट?
फिर एक बार कोशिश शुरू हो रही है, तीसरी कोशिश है गोफर्स्ट के बंद होने के बाद। हालांकि स्पाइस जेट के पास खुद अपने उड़ान चलाने के लिए और उड़ानों के लिए संसाधनों की कमी है, लेकिन अगर गोफर्स्ट को, को सही ग्राहक मिलते हैं और जो ह्यूज लायबिलिटी गोफर्स्ट के ऊपर बैंकों की और क्रेडिटर्स की है उसे चुकाया जा सकता है, तो शायद इसे शुरुआत किया जा सकता, शुरू किया जा सकता है। माना माना जा रहा है कि स्पाइस जेट को अलग से से इसके लिए बड़े संसाधन जुटाने होंगे, तब गोफर्स्ट की उड़ानें शुरू हो पाएंगी, लेकिन एक बार फिर कोशिश शुरू ज़रूर हुई है।
रिजर्व बैंक की सख्ती की वजह से संकट में फंसी फिनटेक कंपनी Paytm के लिए मुश्किलें लगातार बढ़ती जा रही हैं। Paytm को स्थायी तौर पर अपनी मोबाइल वॉलेट सेवा को बंद करना पड़ सकता है। जी हां, पहले तो बैंक पर दिक्कत थी, अब मोबाइल वॉलेट सेवा भी बंद करनी पड़ सकती है। Paytm के लिए ये सेवा फिलहाल paytm bank चला रहा है। अब क्योंकि बैंक बंद हो रहा है तो ये सेवा ही बंद हो जाएगी, लेकिन paytm paymentbank पर रिजर्व बैंक की सख्ती हुई है और संभावना है कि रिजर्व बैंक की तरफ से वॉलेट सेवा के लिए Paytm को नए सिरे से लाइसेंस भी नहीं दिया जाएगा। इस बीच Paytm के ग्राहकों को धीरे-धीरे एक्सिस के प्लेटफॉर्म पर शिफ्ट किया जा रहा है। सर, पहला तो ये कि एक्सिस के प्लेटफॉर्म पर ग्राहकों को भेजने का फैसला क्यों लिया गया?
Paytm को हम लोग बहुत करीब से बत, से फॉलो कर रहे हैं मनी सेंट्रल में, आपको लगातार बता रहे हैं। पिछले सप्ताह ही हमने आपको बताया था कि Paytm के ग्राहकों को उबारने के लिए, Paytm को उबारने के लिए नहीं, Paytm के साथ जुड़े हुए मर्चेंट्स और ग्राहकों को उबारने के लिए रिजर्व बैंक इस कोशिश में था कि कोई विकल्प लिया जाए और एक्सिस की तरफ से इस बात के संकेत भी दिए गए थे। तो अब Paytm ने अपने मर्चेंट पेमेंट्स को सेटल करने के लिए एक्सिस बैंक से बात करनी शुरू की है। यानी इसका मतलब यह है कि Paytm के ऐप के जरिए या Paytm के यूपीआई के जरिए अगर कोई मर्चेंट अपना लेन देन कर रहा है तो उसका पेमेंट जहां से रूट होगा वो एक्सिस बैंक का अकाउंट होगा, या एक्सिस बैंक इसके लिए अपना इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड करेगा। ऐसा इसलिए किया जा रहा है कि paytm payment bank को तो सजाए मौत सुना दी गई है, अब उस पर तो दोबारा संचालन 15 मार्च के बाद नहीं होंगे, तारीख बढ़ाकर 15 मार्च कर दी गई थी। अब ऐसी स्थिति में जो मर्चेंट्स जुड़े हुए हैं, जिन्हें यही नहीं पता कि उन्हें मूव करना है, शिफ्ट करना है, उन्हें, उनको, उन्हें अब एक्सिस बैंक के जरिए मदद दी जाएगी, जिससे कि उन्हें, आ, उनके, उनके कामकाज सुचारू रूप से चल सकें। लेकिन इसके साथ पैरेलली ये भी हो रहा है कि Paytm से ग्राहकों का पलायन बहुत तेज़ी से शुरू हुआ है और फ़ोन पे, गूगल जी पे में बड़ी संख्या में लोगों ने शिफ्ट करना शुरू किया है जो मर्चेंट्स इसके साथ जुड़े हुए हैं। दो तरीके के ग्राहक हैं Paytm के पास। एक वो ग्राहक हैं जो Paytm के कंज्यूमर्स हैं या उपभोक्ता ग्राहक हैं, जिन्होंने Paytm में अपने वॉलेट बना रखे थे और उनसे पेमेंट करते थे, और दूसरे वो बहुत बड़ी संख्या मर्चेंट्स की, व्यापारी कारोबारियों की है, छोटे कारोबारियों की, जो Paytm से पेमेंट लेते थे। इनकी, इनके समाधान के लिए एक्सिस बैंक को आगे लाया गया है रिजर्व बैंक की तरफ से।
सर, ये जो नया आदेश आया है इसके बाद क्या असर होंगे और ये क्या कह रहा है आदेश नया?
रिजर्व बैंक के फैसले के बाद अब दो चीजें बड़ा स्पष्ट हैं Paytm के मामले में। आज Paytm की तरफ से एक बहुत बड़ा विज्ञापन दिया गया और उसके बाद बाजार में हमने थोड़ा बहुत मूवमेंट देखा, पर उस विज्ञापन को अगर आप ध्यान से पढ़ाओ तो Paytm ने कहा तीन चीजें चलेंगी, Paytm का यूपीआई चलेगा, Paytm का साउंड बॉक्स चलेगा और Paytm का, आ, आ, का, आ, के फंड ट्रांसफर की पेमेंट की सुविधाएं चलेंगी। लेकिन स्थिति यह है कि पेमेंट की दो, Paytm की दो सबसे महत्वपूर्ण सेवाएं अब नहीं चल पाएंगी। एक तो Paytm का वॉलेट नहीं चलेगा, वॉलेट बंद हो जाएगा ऐसा लग रहा है, क्योंकि paytmpaymentbank नहीं है तो वॉलेट बेस कहाँ होगा, उसको वॉलेट को बेस करने का चैलेंज है। भारत में दो तरीके के पेमेंट ऐप हैं, एक वो पेमेंट ऐप है जिनके पास पीछे पेमेंट बैंक है तो उनके वॉलेट वहां चलते हैं, और दूसरे प्योर पेमेंट ऐप है जहां पर आप वॉलेट नहीं क्रिएट करते हैं बल्कि आप पेमेंट ही उससे करते हैं, सीधे पेमेंट करते हैं। दूसरा ये कि Paytm के, Paytm का वॉलेट बेस करीब करीब 330 मिलियन कस्टमर्स का है, 330 मिलियन कस्टमर्स Paytm के, के वॉलेट का इस्तेमाल करते हैं। दूसरा फास्टैग, क्योंकि फास्टैग भी वॉलेट से जुड़ी हुई गतिविधि है तो शायद Paytm के फास्टैग्स भी बंद होंगे और इसलिए उन फास्टैग को एक्सिस बैंक पे शिफ्ट करने की बात चल रही है। तो इन दो के कारण Paytm के पूरे बिजनेस मॉडल का जो बुनियाद है, जो आधार है, वो अब शायद रिवाइव नहीं होगा। ऐसे संकेत रिजर्व बैंक की तरफ से जो क्लैरिफिकेशन आया और जो बाजार में दिख रहा है उससे समझ में आ रहा है।
सर, एक और चीज़, ये पूरे Paytm का जो एपिसोड हुआ इसके बाद सरकार का नजरिया Paytm फिनटेक कंपनियों के लिए किस तरह का बन रहा है?
फिनटेक कंपनियों को लेकर अब देखिए फर्क क्या है। आज से एक साल पहले पहले तक भारत सरकार की तरफ से डिजिटल इंडिया, फिनटेक स्टार्टअप्स को लेकर काफ़ी उत्साहजनक बातें की जा रही थी, लेकिन छः महीने के भीतर सरकार और रेगुलेटर्स का नज़रिया ये बदल गया है कि फिनटेक में की दाल में काफ़ी कुछ काला है और इसलिए सरकार की तरफ से सूचना तकनीक मंत्री से भी कहा गया कि कंप्लायंस से कोई छूट नहीं, कंप्लायंस के नियमों का तो सबको पालन करना होगा। रिजर्व बैंक ने ऐसा माना जा रहा है, रिजर्व बैंक ने अपनी ताजी जांच पड़ताल में फिनटेक कंपनियों के बारे में सूचनाओं के बारे में पाया है कि यहाँ कंप्लायंस के बहुत गहरी चुनौतियां हैं, सूचनाएं सही नहीं हैं, मालिकों का पता नहीं है, ग्राहकों की सूचनाएं इसमें भीतर पूरी तरह सुरक्षित नहीं है और इसलिए अब सरकार और आरबीआई दोनों एक ही मत पर हैं कि फिनटेक कंपनियों पर सख्ती से कंप्लायंस के नियम लागू किए जाएं और उसी का नतीजा है कि सिर्फ Paytm ही नहीं बाकी कंपनियों को भी सख्ती से काम करना पड़ेगा। इसके पीछे का डर क्या है, इसके पीछे का खौफ क्या है, ऐसा क्यों हो रहा है? और केवल भारत में नहीं पूरी दुनिया के नियामक फिनटेक के उभार को लेकर पिछले एक साल के भीतर जो कोविड के दौरान आया था उसके उभार को लेकर इतने सशंकित क्यों हैं, अंदर क्या चल रहा है? इस बार हम लोग इकोनॉमिक हब में इसी पर बात करेंगे और आपको बताएंगे कि Paytm के साथ जो हुआ वो क्यों हुआ और, और ऐसा ही किनके किनके साथ होने की संभावना है और रिजर्व बैंक को सबसे बड़ा डर क्या है।
चीन के केंद्रीय बैंक ने ब्याज दरों में कटौती फिलहाल रोक दी है। रविवार को ही केंद्रीय बैंक की बैठक के बाद ब्याज दरों को ढाई फीसद पर स्थिर रखने का फैसला हुआ है। चीन के बैंक कर्ज संकट का सामना कर रहे हैं और वहां की दिग्गज रियल एस्टेट कंपनी दिवालिया हो चुकी है। इसी को ध्यान में रखते हुए चीन के केंद्रीय बैंक ने कर्ज और सस्ता नहीं करने का फैसला लिया है। इस बीच चीन के विदेशी निवेश भी लगातार घट रहे हैं। चीन में आने वाला विदेशी निवेश लगातार घट रहा है। 2023 के दौरान चीन में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश की ग्रोथ 30 वर्षों में सबसे कम है। सर, ब्याज दरें ना घटाना क्या संकेत दे रहा है?
चीन बहुत गहरी दुविधा में, इस फैसले के तीन आयाम हैं जिनको समझना जरूरी है। चीन की एक निगाह फेडरल रिजर्व के फैसले पर थी कि फेडरल रिजर्व ब्याज दरों में बढ़ोतरी का या उसे आ, उस आ, में अपना स्टांस या अपना नज़रिया बदलने की प्रक्रिया कब लेकर आएगा, वो अभी तक नहीं आया। अब चीन को अपनी अर्थव्यवस्था के जो जो डगमगा रही है, लड़खड़ा रही है और खिसक रही है, उसे सस्ते कर्ज की खुराक देनी है। लोगों का मानना यह था कि चीन की अर्थव्यवस्था में जिसमें आर्थिक विकास दर पाँच फीसदी से नीचे रहने वाली है, उसे पंप प्राइम करने के लिए, उसे विटामिन देने के लिए चीन की का central bank ब्याज दरों में कटौती करेगा, जिससे कि बाजार में थोड़ी डिमांड बढ़ सके। पर चीन ने ऐसा इसलिए नहीं किया क्योंकि युआन बुरी तरह टूटा हुआ है और इस समय ब्याज दरों में कमी का मतलब है कि चाइनीज युआन के लिए नया संकट और मार्केट से कैपिटल का आउटफ्लो या पूंजी का पूंजी की निकासी बढ़ जाना। हम आपको लगातार रिपोर्ट कर रहे हैं कि पिछले छः महीने के दौरान चीन के शेयर बाजार से काफ़ी निवेश बाहर निकला है जो अलग अलग बाजारों में गया है और चीन का central bank पहली बार अब दस बीस सालों में ऐसी दुविधा में है जहां वो अपनी मौद्रिक नीति पर फैसला नहीं कर पा रहा है। इधर जाएं तो दूसरी चुनौती है और इधर जाएं तो दूसरी चुनौती, इधर जाएं तो युआन कमज़ोर होता है और इधर जाएं और कर्ज सस्ता नहीं होता तो अर्थव्यवस्था को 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 आ, मदद देने की संभावनाएं सीमित होती है। और इन दोनों के बीच खड़े हुए चीन के केंद्रीय बैंक ने फिलहाल ब्याज दरों में अपने में कोई किसी तरीके का बदलाव नहीं किया है।
आगे बढ़ते हैं झटपट खबरों की तरफ। सरकार ने प्याज निर्यात के ऊपर लगे प्रतिबंधों में कुछ ढील दी है। विदेश मंत्रालय की सिफारिशों पर कुछ देशों को सरकारी स्तर पर प्याज के निर्यात की अनुमति दी गई है। हालांकि प्याज के निर्यात पर लगे पूर्ण प्रतिबंध को हटाने का कोई फैसला नहीं हुआ है। सरकार ने बांग्लादेश, श्रीलंका, मॉरिशस, बहरीन, भूटान और नेपाल समेत अन्य देशों को सीमित मात्रा में प्याज के निर्यात की अनुमति दी है। हालांकि निर्यातक एजेंसी के बारे में जा, जानकारी सामने नहीं आ पाई है। दुनिया के दूसरे सबसे बड़े प्याज निर्यातक देश भारत ने घरेलू बाजार में बढ़ती कीमतों और सप्लाई की कमी की आशंका की वजह से दिसंबर 2023 से मार्च 2024 तक प्याज के निर्यात पर प्रतिबंध लगा दिया था। IT industry में छाई मंदी के कारण छटनी के साथ वेतन और भत्तों में भी भारी कटौती हो रही है। भारत में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के प्रोफेशनल को मिलने वाली सैलरी ऑफर पिछले साल की तुलना में 30 से 40 फीसद कम हो गए हैं। पिछले साल जो कंपनियां एक करोड़ सैलरी का पैकेज ऑफर कर रही थीं, उन्हें घटाकर अब 60 से 70 लाख के बीच ला दिया गया है। ये ट्रेंड कुछ महीने पहले ही शुरू हुआ है। अदानी ग्रुप 2.6 अरब डॉलर जुटाने के लिए मिडिल ईस्ट के सॉवरेन फंड के साथ बातचीत कर रहा है। ग्रुप ने अभी तक लंदन, दुबई और सिंगापुर में कई रोड शो भी किए हैं। इस धन का इस्तेमाल एयरपोर्ट और ग्रीन बिजनेस को बढ़ाने के लिए किया जाएगा। धन जुटाने का समय अभी तय नहीं है, लेकिन ऐसी उम्मीद है कि 2024 के मध्य तक अदानी ग्रुप बॉन्ड जारी कर सकता है। सर, कोई टिप्पणी आपकी?
लंबे समय के बाद, लगभग एक साल पूरा बीत गया। देखिए, पिछले साल इसी दौरान अडानी समूह के ऊपर हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आई थी और उसके बाद अडानी समूह के स्टॉक्स में जो हुआ था, एक साल बाद वापस अडानी समूह सॉवरेन वेल्थ फंड के सामने फिर खड़ा हुआ है पूंजी लाने के लिए। बॉन्ड जारी होंगे या इक्विटी दी जाएगी स्पष्ट नहीं है, लेकिन दो दशमलव छः अरब डॉलर की पूंजी लाने की तैयारी चल रही है, जिसके जरिए जो अडानी ग्रीन का बिजनेस और इंफ्रास्ट्रक्चर के नए बिजनेस हैं उनके लिए निवेश की पूंजी जुटाई जा सके।
तो ये था हमारा आज का मनी सेंट्रल। कल फिर आएंगे नए संस्करण के साथ। आप बने रहिए Money9 के साथ। नमस्कार।
पैसे ही का तमाम ये कंबो दीवार है, कैसा ही रंगो रूप है पैसा ही माल है।